दोस्तो, Micromax ने दो स्मार्टफोन इंडिया में लांच किया है, एक तो है Micromax in 1B, जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, और दूसरा है Micromax in Note 1, यह जो 1B स्मार्टफोन है, यह बजेट फ्रेंडली स्मार्टफोन है, अच्छी बात यह है कि यह made in इंडिया है, और इसका प्राइसिंग काफी अच्छा है, 6999 रूपीस, 2GB, 32GB वाला जो वेरेंट है उसकी, वैसे जो Micromax 1B स्मार्टफोन है, इसका जो बिल्ड और फिनिशिंग है, यह मुझे Micromax Note 1 से बहतर लगा, अगर आपने मेरा Micromax Note 1 का अन्बॉक्सिंग वीडियो द 1B की जो quality है, यह मुझे Note 1 से बहतर लगा, और इसके पीछे तीन कारण है, जो plastic back है, यह single panel है, डिस्पले तक extend होता है, और जो curves है वो काफी बढ़िया है, दूसरा कारण यह है कि पीछे texture दिया हुआ है, जिसके कारण आपको एक बढ़िया सा grip मिलता है, और तीसरा कारण य 999 रुपीस में, यह एक बहुती बढ़िया दिखने वाला स्मार्टफोन भी है, Micromax Note 1 स्मार्टफोन जो है, इसमें एक तो silver frame दिया हुआ है, और पीछे एक back panel है, जो की इस frame के साथ में fix होता है, जब मुझे यह Note 1 स्मार्टफोन मिला था, तो अगर आप यहाँ पर ध्यान देना होगा Micromax को, वैसे Micromax N1B की जो quality है, यह बहुती बढ़िया है, चलिए मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ, यह देखिए, यह है Micromax 1B का box pack, और जो specifications है, वो box के पीछे दिया हुआ है, इसकी खासित यह है, कि यह made in India है, और 5000 image की marathon battery के साथ में आता है, तो चलिए, जो box है, इसे मैं खोल देता हूँ, और box के अंदर आपको यह handset मिलने वाला है, जिसकी जो quality है, जो looks है, काफी बढ़िया है, pricing के साथ से बहुत ही बढ़िया है, इसके अलावा box में एक screen guard भी दिया हुआ है, यहाँ पर कोई भी silicon case नहीं है, और यह है user guide, इसके अलावा USB to USB type C data cable, SIM tray ejector pin, और यह unique प्रकार का charger भी box के अंदर दिया हुआ है, यह 10 watt charger है, 5 volts 2 amp का, यह भी made in India है, यह handset 6.52 inches IPS display के साथ में आता है, HD plus resolution है, android 10 go edition रन कर रहा है out of the box, इसमें media tech helio g35 octa core processor का उप्योग किया गया है, अभी जो processor है, यह gaming उसके लिए नहीं है, लेकिन कुछ हद त के लिए यह जो smartphone है, बहुत ही बड़िया है, यह handset triple slots के साथ में आता है, rear side पर dual camera setup दिया हुआ है, 13 megapixel और 2 megapixel का, और जो front camera है, वो 8 megapixel का है, मैं आपको कुछ sample shots बताता हूँ, जिससे आपको थोड़ा बहुत idea मिल जाएगा, कि इसकी जो camera quality है, यह कैसी है, 4G volti support करता है, इ यह है Micromax N1B smartphone, pricing भी काफी बढ़िया है, और यह made in India है, Mediatek Helio G35 processor जो है, जैसे कि मने कहा, normal usage के लिए काफी अच्छा है, gaming use के लिए नहीं है, लेकिन कुछ अच्छ तक आप इस पर games भी खेल पाएंगे, camera की जो quality है, pricing के हिसाब से काफी अच्छा है, और जो 5000 image की battery है, यह आ आपको USB Type-C port मिलता है, एक dedicated button दिया हुआ है, जिस copy करके आप Google Assistant को activate कर सकते हैं, और rear side पर fingerprint sensor भी दिया हुआ है, तो यह जो budget friendly smartphone है, यह features के साथ में packed है, आज के तारीक में खास करके parents अपने बच्चों को एक dedicated smartphones देना चाहते हैं, क्योंकि जो schooling activities है, वो आजकल online हो रहे हैं, त तो अगर आपका इस प्रकार का requirement है, तो यह Micromax का N1B smartphone है, यह भी काफी बड़ी option है, budget friendly pricing के साथ में आता है, और यह Micromax brand के दरफ से है, जो की Indian brand है, जहां से आप इसे खरीद सकते हैं, उसका link मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है, इस वीडियो को like कीजिए और देखते र हैं.